जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। कल एक बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ निकलकर सामने आई। अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के महंत और अध्यक्ष narendra giri जी की मृत्यु बहुत ही ऐसे हालातों में हुई है जो कि संदेहास्पद है। इसको लेकर कुछ गिरफ्तारियां भी हुई हैं और कुछ ऐसी बातें हैं कि निकलकर सामने आ रही है, मतलब जो उन्होंने सुसाइड नोट भी जो छोड़ा है, आठ पन्नों का सुसाइड नोट छोड़ा है, उसमें भी उन्होंने कुछ लोगों के ऊपर अपने इल्ज़ाम लगाए हैं जिनको कि हिरासत में लिया गया है। बाद में जो जांच आगे बढ़ी है उसमें निकलकर सामने आया कि एक सीडी को लेकर उन्हें ब्लैकमेल किया जा रहा था। काफ़ी जाने पहचाने नाम हैं narendra giri जी, मतलब ऐसा नहीं है कि उनको कोई जानता पहचानता नहीं है। तो ये एक मामला बहुत ही ज़्यादा संगीन है जो निकल कर सामने आया और उसकी जांच के लिए सीबीआई के लिए सीबीआई जांच के लिए भी हाई कोर्ट में अर्जी लगा दी गई है। अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत narendra giri का शव सोमवार को संदिग्ध अवस्था में बरामद हुआ। कहा जा रहा है कि उन्होंने आत्महत्या कर ली। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज स्थित बाघम्बरी मठ में उनका शव मिला। वहां से आठ पन्नों का एक सुसाइड नोट भी पुलिस ने बरामद किया है। इसमें उन्होंने अपने ही एक शिष्य आनंद गिरी को अपनी आत्महत्या के लिए जिम्मेदार ठहराया। उत्तराखंड पुलिस ने आत्महत्या के लिए उकसाने का मामला दर्ज करते हुए आनंद गिरी को हिरासत में ले लिया है। वहीं आनंद गिरी ने खुद को निर्दोष बताते हुए कहा है कि आश्रम से करोड़ों रुपयों की धोखाधड़ी करने वाले कुछ लोगों का इसमें हाथ है जो उन्हें फंसाना चाहते हैं। आईजीपी केपी सिंह ने बताया कि महंत का शव एक सीलिंग फैन से लटकता मिला था। सुसाइड नोट में उन्होंने खुद को मानसिक रूप से विक्षुब्ध बताया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से लेकर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा तक देश के कई बड़े बड़े नेताओं ने उनके निधन पर दुख जताया है। बाबा रामदेव ने उन्हें कभी न हार मानने वाले वीर और पराक्रमी योद्धा बताते हुए मामले की जांच की मांग करी है। वहीं आम आदमी पार्टी और सपा जैसी पार्टियां भी जांच की मांग कर रही हैं। अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद देश में साधुओं की सबसे बड़ी संस्था मानी जाती है। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा ने इस मामले में निष्पक्ष जांच का आश्वासन दिया है। narendra giri ने कुछ ही दिनों पहले इलाहाबाद उच्च न्यायालय के उस आदेश का समर्थन किया था जिसमें गाय को राष्ट्रीय पशु घोषित करने का सुझाव दिया गया था। उन्होंने केंद्र की राजग सरकार से इस संबंध में कानून बनाने की अपील भी करी थी। उन्होंने कहा था कि गौसेवा हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन गायों की आज जो अवस्था है उसके लिए हम भी जिम्मेदार हैं, क्योंकि जो जब जब तक वो दूध देती है तब तक ही उसकी सेवा करी जाती है। उधर narendra giri के शिष्य निर्भय द्विवेदी ने दावा किया है कि मौत से पहले महंत ने एक वीडियो भी बनाया था। बताया जा रहा है कि ये वीडियो पुलिस के पास है। वो बड़े बड़े अक्षरों में लिखते हैं। शिष्य का कहना है कि वीडियो में वो सभी बातें हैं जो उन्होंने सुसाइड नोट में लिखी हैं। उनकी भाषा टूटी फूटी थी, लेकिन वो लिख लेते थे। आनंद गिरी ने भूमाफियाओं पर साजिश का आरोप लगाते हुए कहा है कि इसमें बड़े बड़े अधिकारी भी शामिल हैं और ये एक बड़ी साजिश का हिस्सा है। आठ पन्नों का सुसाइड नोट मिलने से पुलिस भी मान रही है कि वो लंबे समय से परेशान थे। mahant narendra giri ने खुद को पुराने रिश्तों से परेशान बताते हुए लिखा कि उन्होंने शान से अपना जीवन जिया है और मृत्यु भी शान से ही होगी। किसी आ, किस शिष्य को उनकी मृत्यु के बारे में क्या मिलना चाहिए सब भी लिखा है। वो दोपहर का भोजन करने के बाद कमरे में गए और काफ़ी देर तक नहीं निकले। दरवाज़ा तोड़ा गया तो नज़ारा देखकर शिष्य सन्न रह गए। जाहिर सी बात है कमरे के दरवाजे दरवाजे चारों तरफ से बंद थे।
पोस्टमार्टम और फॉरेंसिक रिपोर्ट के बाद पुलिस अपना बयान देगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने डीजीपी को अपने आवास पर बुलाकर इस मामले पर चर्चा करी है। प्रयागराज पुलिस ने प्रसिद्ध लेटे हनुमान मंदिर के पुजारी और उनके बेटे को भी हिरासत में लिया है। जॉर्ज टाउन थाने में इस मामले की एफआईआर दर्ज करी गई है। यूपी पुलिस के दस अधिकारियों की टीम हरिद्वार भी पहुंची है, जहां आनंद गिरी से पूछताछ चल रही है। क्राइम सीन के साथ छेड़छाड़ की बात भी कही जा रही है। आज सीएम योगी खुद घटनास्थल का दौरा करेंगे। देश भर के कई संत प्रयागराज पहुंच रहे हैं, जिसके बाद सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है और खुफिया एजेंसियों को काम पर लगा दिया गया है। प्रयागराज सांसद रीता बहुगुणा जोशी का कहना है कि आत्मबल के मामले में इतने मजबूत संत आत्महत्या कर करें, ये यकीन से परे है। महंत narendra giri के कथित सुसाइड से पहले छः से दस घंटे के बीच जिन लोगों से बात हुई थी, उन सभी के नंबर निकालकर पुलिस उनसे ही पूछताछ करेगी। इलाहाबाद हाईकोर्ट के अधिवक्ता सुनील चौधरी ने पत्र याचिका दाखिल कर सीबीआई जांच की मांग करी है। नरेंद्र narendra giri श्री निरंजन अखाड़ा के महंत थे। दोपहर बाद स्वरूप रानी अस्पताल में उनका पोस्टमार्टम होगा और उनके पार्थिव शरीर को अंतिम दर्शन के लिए भी रखा जाएगा। इतनी सब बातें सामने आने के बाद से जाहिर सी बात है कुछ और सवाल खड़े हो रहे हैं। इसी बीच में ये बात भी निकल कर सामने आ रही है कि आज उनको समाधि दी जाएगी, लेकिन इससे पहले उनका शव अंतिम दर्शन के लिए बाघंबरी गद्दी मठ में रखा गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक narendra giri को ब्लैकमेल किया जा रहा था। उनके किसी वीडियो की सीडी तैयार करी गई थी। पुलिस ने ये सीडी भी बरामद की है। narendra giri के शिष्यों का दावा है कि मौत से पहले महेंद्र narendra giri ने कबूलनामे का एक वीडियो भी बनाया है और इसी वीडियो को लेकर बार बार चर्चा करी जा रही है कि भैया ये वीडियो जो है ये पुलिस के पास मौजूद है। इसमें कुछ और अपडेट सामने निकल कर आए जैसे कि महेंद्र गिरी की संदिग्ध मौत के मामले में सीबीआई जांच की मांग को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर दी गई है। इसका पिटिशनर है वकील सुनील चौधरी ने प्रयागराज के डीएम और एसएसपी को तुरंत बर्खास्त करने की मांग करी है। सांसद रीता बहुगुणा जोशी भी प्रयागराज पहुंची। उन्होंने कहा कि एक संत की आत्महत्या का मामला है, आ, कौन दोषी है इसका पता लगाया जाएगा। तो इस तरीके से पूरा मामला निकल कर सामने आया है। महंत की ऐसी मृत्यु किसी ने कभी सोची नहीं थी और narendra giri maharaj बहुत विख्यात हैं, कई लोग उनका मान सम्मान करते हैं। ऐसे में इस प्रकार की घटना का थोड़ा बहुत झटका तो पड़ेगा ही। अब देखना ये होगा कि कौन इसमें निकल कर सामने आता है और पुलिस की तफ्तीश कब तक पूरी हो पाती है। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।